आज मैं बात करूंगा एक कैमरा बैग के बारे में और अगर आप एक फोटोगरफर हैं and you are looking for a good quality camera bag और वह भी बहुत ज़्यादा पैसे नहीं खर्च करना चाहते हैं then this bag might be for you तो दोस्तो ये है वो camera bag जिसके बारे में हम बात करेंगे आज and this is from a company called Gelier और दोस्तो हो सकता आप में से बहुत सारे लोगों ने इसका नाम भी नहीं सुना और in fact मैंने भी नहीं सुना था और एक story है इस पूरे bag के पीछे वो मैं आप लोगों को बताता हूँ कि मैंने ये bag के बारे में मेरे को कैसे पता लगा फिर मैंने ये bag को कहां से खरीदा दोस्तों इस bag के पहले जो bag मैं इस्तमाल कर रहा था वो ये वाला मैं करीब टाई या 3 साल से इसको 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 इस्तमाल कर रहा था पर मेरे पास जब लेंसेज वगरा काफी हो गए और जो कैमरा के एकसेसरीज वगरा वो बढ़ती गई तो मेरे को इसका जो स्पेस है वो कम पढ़ने लगा था मेरे को फिर एक नया और बड़ा बैग लेना था फिर मैंने Amazon से तो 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 टोटल तीन बैग ट्राय किये उपसे च्श होगध से टुपह तक के भी बैग ट्राय किये जो तीनों बैग्स है उनकी क्वालिटी और उनका साइज जो बैग मैं इस्तिमल कर रहा था उलरेड इस से वी हल्का था तो मैंने तीनों ρिटरन कर दिया फिर मैं ऐसे रैंडम ली यूटूब पे सर्च कर रहा था बैक्स के बारे में तो मेरे को एक स्टोर है डली में उसके बारे में पता लगा गैलेक्सी फोटो स्टोर लिंक मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में अगर आप वहां पर चेक करना चाहते हैं मैंने वहां पे कांटेक्ट किया उन्होंने ही मेरे को रेकमेंड किया कि आप यह वाला बैक्स क्राइब कीजिए और वेरी वेरी सैटेसफाइड जो क्वालिटी है और जो साइज मेरे को चाहिए था बैक का इग्जाक्ली सो अवर रॉल आम वेरी हैपी वित्ती पहन है दोस्तों एक बैक मैंने लिया है 5000 रुपे का और इसकी जो क्वालिटी है जो साइज अगर आप कंपेरिजन करना चाहें तो लोग प्रो का 350 आता है उससे आप इग्जैक्ली कंपेरिजन कर सकते हैं इसका साइज वैसा ही है और क्वालिटी भी मोर और लेस वैसी ही हो सकता है थोड़ा सा क क्राół के पर अगर प्राइस की बात करें तो लोग प्रो का 350 दस घ्रजार रुपे का आता और यह 5000 रुपे का है तो सब्सक्राइब बात करें बैग कि माटीरियल की वगण इस्तिमिल की आ गया वह काफी अची इसका रही जो जिपर है वो भी काफिए अची quality का दिया गया है बेसिकली ये एक Chinese brand है पर quality में कहीं से compromise नहीं किया गया है और आपको एक overall अच्छी quality का bag मिल जाता है चलिए अब bag के अंदर चलते हैं चोटा से ये pocket मिल जाता है यहाँ पे आप कोई भी छोटे मोटी एक्सेसरी वगरा रख सकते हैं उसके बाद आपको नीचे यहाँ पे एक यह रेन कवर दिया गया है और यहाँ पे यह वाला जो सेक्शन है यहाँ पे आप अपने ट्राइपोड को लगा सकते हैं नीचे आपको tripod का base के लिए भी दिया गया इसके अंदर आपका tripod हैंग हो जाता है और फिर इस तरीके से आप टाई कर सकते हैं उपर से तो आप बड़े अराम से फुल साइज का tripod भी carry कर सकते हैं इस bag में नीचे की तरफ यहां पर कुछ rubber के protection दिये गया है बेस में तो यह moisture से भी बचाता है बैक को और घिसने वगरा से भी बैक को आप जब बार बार जमिंग पर रखेंगे तो घिसने से भी बचाता है तो आपके एक section यहां पर मिल जाता है ऐसे दोस्तों यह इस वाले section में आप चोटी मोटी accessories, SD card या फिर आप अपना pen drive वगरा है या फिर आप यहां पर iPad वगरा भी रख सकते हैं तो इस section में आप अपने accessories, चोटी मोटी accessories carry कर सकते हैं अब चलते हैं bag के main section में दोस्तों और जो जीपर की quality है वो काफी अच्छा दिया गया और waterproof है यहां से आपका पानी वगरा भी अंदर नहीं जाता है और जैसे ही दोस्तों आप main compartment में जाते हैं आपको एक छोटा सा और यह flap मिल जाता है यहां पर जो कि जीपर की मदद से इस touch तो यहां पर अंदर की तरफ space काफी मिल जाता है आपको और आप बड़े अराम से एक या दो camera body चार से पांच lenses वगरा और बाकी सारे accessories वगरा flash वगरा carry कर सकते हैं अगर आपके पास कोई telephoto lens है तो उसको भी बड़े आराम से आप carry कर सकते हैं काफी sufficient size है और जो cushioning है जो material है वह भी काफी अच्छे quality का दिया गया है मतलब 5000 रुपे में इतने अच्छी quality का material आपको मिल जाता है which is a very good thing और मतलब मेरे पास comparison के लिए low pro नहीं है इस बक्त पर I am 100% sure कि जो low pro की quality है उससे कहीं भी कम नहीं आई है quality wise कहीं से कोई compromise नहीं किया गया है चाहे वह स्पेस है इसके अंदर उसके बाद फिर यहां पर भी आपको कुछ स्पेस मिल जाते है जहां पर अपने ND filters वगरा है यह HD card वगरा जो भी आप कैरी करना चाहें दोस्तों इसके अलावा एक और अलग से section दिया गया है जहां पर अपने laptop कर सकते हैं वह दिया गया है यहां पर पीछे की साइड में तो यहां पर भी काफी स्पेस है आप अराम से 15 इंच तक के laptop को कैरी कर सकते हैं तो overall in terms of space in terms of quality और जो पैडिंग वगरा है वह काफी अच् comfortable दिया गया है और यह जो पूरा material है यह breathable material है तो आपको पसीने वगरा भी बहुत कमाएंगे इस bag को अगर आप बहुत लंबे समय तक टांगे रखते हैं अपने solder पे तो यह पूरा breathable material है strap में भी तो आपको पसीने वगरा भी कमाएंगे और नीचे की तरफ यहां पर आप से 15 kg या in some cases 20 kg भी हो जाता है तो यह बहुत helpful होता है अगर आपके पास यह इस तरीके का वैस ट्राइप हो और कोशने वगरा अच्छी हो तो carry करने के लिए काफी अच्छा होता है और दोनों साइड में आपको यहां पर यह पाउस मिल जाते जहां पर आप water bottle यह चोटा या फिर आप कोई gorilla pod वगरा carry करना चाते है तो यहां पर बड़े आराम से डाल के carry कर सकते हैं तो guys अगर बात करें overall bag की in terms of quality in terms of space तो overall सारी चीजे मेरे को अच्छी लगी material अच्छा है जीपर की quality अच्छी है जो straps वगरा इस्तिमाल किया गया है उनकी भी quality अच्छी है जो आपको buckles मिलते हैं यहां पर quick release buckles उनमें भी कहीं से quality में कोई compromise नहीं किया गया है so guys if you are looking for a good quality camera bag in a budget you should try this draw draw me closer to yourself